अभुते यह जानना जरुरी है के और केड़ी कतना होई कि safलाव फिसियोलजीकल रिफलेक्स तो इस स्टेज तो इस स्टेज़द गय आगया पर और जानने लstory के बहुंच पर उस तो पहला यह जानना लिए असी देखांगे कि रिफ्लेक्स रिस्पांस जाएं पंजाबी विच जवाब रिफ्लेक्स जवाब जाएं रिफ्लेक्स प्रतिक्रिया दो शबदन दो ने जान लेने ज़रूरी है एक हुंदा की है इस दी छोटी जी प्रवाशा तो अड़ अधिपन लई श्रीर दे किसे एक हिस्से दा एक ऑटोमेटिक तुरंत अचेत जवाब है यह शबद बहुत इंपर्टन ने इंग्लिश विच है रिफ्लेक्स इजन ऑटोमेटिक नमबर वन इमीडेट नमबर दो नमबर थ्री अनकॉइश रिस्पांस है इट मेंस रिफ्ले ज़रूरी ही है रिफ्लेक्स दिया होता अरण करन तो पहला ही जानना नहीं ज़रूरी है जिड़ा इंपॉर्टन पॉइंट आया है कि अचेत जहां अनकॉइंश की है क्योंकि जदो भी रिफ्लेक्स आएगा उसनी प्रबाशा विच अनकॉइश आएगा उसलिए सानू तुसी देख सकते हो के बरफ दा उपरला पाग दस परसेंट दिखाई दिन दा है लेकिन नीचे वाला पाग नब्बे परसेंट है दिखाई नहीं दिन दा तो इह जो नब्बे परसेंट पाग है एदे विच फ्राइट दे मताबक सड़्ियां बर्थ तो कुछ फोर्सेज कि तो हाँ नो ही तो हाँ डे बारे जो नहीं पता तो हाँ डी मर्जी तो बिना जो हो रहा है रिफ्लेक्स जेहा एक जवाब है जड़ा तो अडी मर्जी तो बिना हो रहा है तो अडी मर्जी तो अडी इजाजत तो अडी इच्छा लेंदी ज़रूरत नहीं है एक्जाम्प सबतों पहली उदारन है सब्सक्राइब दारन बहे बर्थ ही बर्थ समय जो रिफ्लेक्स सानू मिलता है सकिंग दी एग्जामपल है जिस विच तुसी देख रहे हो कि बच्चा जो भी अबजेक्ट ओदे मौथ को ला रहा है स्टिमुलस मिल रहा है स्टिमुलस है और एक रिस जिस दा कुदरत जियां प्रमात्मा ने कोई परपस रख्या है सर्वाइवल ली इससे तरह ग्रास्पिंग रिफ्लेक्स है कोई वी ऑबजेक्ट नमें जब मैं बच्चे दे कोल हटते रख दे हां उसनों ग्रास्प कर लेंदा है इससे तरह रिफ्लेक्स है कि एकदम अग प्रबाशासी रिफ्लेक्स देख सकते हो एक गरम तवे ते हाथ लगदा है हाथ आटोमेटिक लगदा है तो बॉड़ी एक दम चटकेना पिछे हट दी है जा ओपाट चटकेना एक दम पिछे हटता है तो बड़े नक विच कोई स्टिमुलस जानदा है एक दम चिक आ जानदी है रिफ्लेक्स बोलगप पे देख देख देऊ हो मुँझ पाणी आ जानदा है लास्ट विच मुझ पाणी ते क्यों मैं आए क्योंकि स्लाइवेशन ते ही पावलाव ने अपनी थियोरी फोकस रखी सी स्लाइवेशन नो उसने अपना रिस्पॉंस लिया सी टार्गेट रिस्पॉंस जान डिजाइरेबल रिस्पॉंस अपर से समझा के के पावलाव फिजियोलजिकल रिफ्लेक्स जिसनों पजाबी विच सरीरिक रिफ्लेक्स ते कितना काम कर रहा सी और कटना की वापरी की साइकिक रिफ्लेक्स जा मन लिए प्लाई किता जांदा है हुन मापना की है response की है reflex प्रयोग विच यह बहुत ज्यादा जुरूरी सी कि उस reflex दी response दी मात्रा किननी है नैचली है कि कटना ता श्रीर दे अंदर कट रही है और आस इस श्रीर दे किसी हिस्सी चो पैदा हो के naturally है कि मूँ दे विचांदा है साड़े human being दे वी उन्हें इत्थो रस्ता टपक पहना सी लेकिन उसनों मापना है measurement करनी है और measurement करनी पावलव ने की कीता है कि टिस्ट ट्यूब जो इते इस पिक्चर विच दिखाई दे रही है और उस दे मूँ विच फिट कर दिती तां जो जो जोदों भी response आवे इस श्रीर दे पाग विच्चों ते उस सारा इस विच कैद हो जावे तां जो बाद विच उसनों मापया जा सके के ओ रिस्पांस ओ रिफ्लेक्ट्स जहां ओ स्लाइवेशन जहां ओ लार किन्ने मिली लिटर है जहां उस दी मातरा किन्नी है इसनों असी पावल ओ दे ओरिजनल जो फोटो है देख सकते हैं ट्यूब इंजर्ट किती होई है और एस ट्यूब दे जरीए इनल ट्यूब फिच किती जांदी है और एदे विच लार टपक दी है उस दी मेईरमेंट बाद विच किती जा सकती है सो ए तगल हो गई कि रिफ्लेक्स रिकार्डिंग जा मेईरमेंट किस तरह करनी है दूसरा है कि उदे लेई उदिपन जा स्टिमुलस केड़ा दिता जाना है नैचुली है कि वो फूड है फूड दिया एथे मॉटरन फूड रखे है लेकिन रेड मीट या मीट पॉडर जां उसने एसिड सल्यूशन दा वी प्रयोग किता सी कि सिर्फ ए देखना सी हो एसिड सल्यूशन जा मीट पॉडर डॉग दे मूव इच पाया जान दा सी जहां शुरू विच डॉग नो ओस तरह फूड भी प्रिजेंट किता जान दा सी जो दो फूड प्रिजेंट किता जान द तो श्रीरिक रिफ्लेक्स दे इस प्रयोग विच शुरू विचो ट्यूब फिट करनतो बाद उसनो फूड प्रिजेंट किता जान्दा सी, फूड प्रिजेंट हो बाद इमी डेट ट्यूब विचे देख सकते हो, स्लाइवेशन जा लार टपकनी शुरू हो जान्दी सी, उसन में तो अड़ा टीच है, तो अड़े मार्क्स नो किते न किते रिकॉर्ड कर दे हन, उस स्लाइवेशन नो उतार के दूसरी ट्यूब जो के जिसे विच पूरी मेयरमेंट हो सकती है, पाके मेयरमेंट कीती जान्दी सी, के एक ट्राइल विच एनना रिस्पांस आ गया है, इ यही बिहेवियरिजम है, यही क्वांटिफार, हुण इस कटना करामनों इस तरह समझ लिए कि जो सरीरिक रिफ्लेक्स ते प्रयोग हो रहा है, इस साइकिक विच कि में कनवर्ट हो गया, इस सिच्वेशन सामने है, प्रयोग जड़ा है, ओपन हो रहा है, और इदे पहला मेन जो रिसपांस देन वाला जैसनों लर्ल कहा सकते हैं, डॉग इत्थे है, असी सीन विच देखाए हैं, दूसरा पावलव खुद उनादे सामने हैं, जोज़ो फूड प्रिजन्ट जान्दा है, तीसरा जो फूड प्रिजन्ट कीता जान्दा है, जा बाकि मेजर्म को सुनया होए के साउंड ओफ फुट पैर चाप पैरां दी आवाज जां असिस्टंट जां पावलो दे पैरां दी आवाज एक दो तिन चार एक हन एस्टिमुलस हन उदीपन हन लेकन असल उदीपन की सी जो इते खाना रख्या जानदा सी असल उदीपन कि एनिलाट अप की है एक दिन फूड जिता गया ते पाव लौव जो दो फूड प्रिजेंट कर दा सी उसने किन्ने देर बाद फूड प्रिजेंट करन बाद रिस्पाउंस आ गया डाइजेशन प्रक्रियाब शुरू हो गई दूसरा के रिस्पाउंस थी मात्तरा किनी निद जो कि इस ट्यूब विच में यह हो रही है जो तो एक दिन दो दिन चार दिन पंच दिन सत दिन आठ दिन दस दिन पावलोव ने एक्सपेरिमेंट कीता होना की के डॉग नो पुखे रख्या जाना नंबर एक उस तो बाव पुखे रखन तो बाद नेच्छली है पैराना चलक नो देख देख दे सार ही सलाइवेशन ट्यूब विच आना शुरू हो गया पावलोव नो देख दे सार ही ट्यूब विच रिफ्लेक्स रिस्पांस आना शुरू हो गया इस तो पहला होर की कुछ हो गया के असिस्टेंट दे पैरा दी आवाज सुन दे सार ही और ट्यूब रिस्पांस आना शुरू हो गया खाली सिर्फ बर्तन नो देखके फूड प्लेट नो देखके ही रिस्पांस टेस्ट ट्यू विच आना शुरू हो गया पावलोव ने इफेक्ट ताप्रबावता फूर दा देखना सी लेकिन एथे स्टिमलस 1 लिकलेने हैं बीच टोड नाल एसोसियेट हो गये पूड दी जगा ते इना नाल ही रिस्पांस आना शुरू हो गया जो कि पावलोव लिएक बड़ी प्रावलम सी क्योंकि वो फिजियोलगी दा श्रीर्व घ्यान दा एक्सपेरिमेंट करना चांदा सी लेकिन ए मनो विज्ञानिक तत के डॉग दे अनकॉइंशियस माइंड ने फूड नाल एसोसियेटेड बाकी स्टिमुलस ते भी सेम रिस्पॉंस देना शुरू कर देता है इना उधीपना ते जो रिस्पॉंस रिफ्लेक्स आना शुरू हु कि आदर आफ क्लासिकर इकलिपन डा सफर विज्ए verse को रिफ्लेक्स कि सी जो फूड ते एक स है जान दाए उसनू कहा जान्दा ओसी फीजियौ लॉजी कल रिफ्लेक्स सृरीदिक रिफ्लेक्स मनो विज्यानिक next is तो बाद नें फोकस की की ता कि द्विज्जियोलजिकल दे नाल नाल साइकिक रिफ्लेक्स नू साइंटिफिक मेथड नाल कंट्रोल्ड कंडीशन नाल स्टडी करना शुरू कर देता उदे विच की किता कि हुण पावलाव सामने है और उन्हादा असिस्टेंट सामने है पैर चाप दी अवाज सुनाई दे रही है फूड प्लेट द अन्हों हटा दिता रिमूव पर दिता मतलब के एक्सपेरिमेंटल रिसर्च विच ए सारे स्टिमूलस वेरियेबल अगल देरेशन औरीजिनल एक स्टिमूलस जेड़ाच जेदा जवाब विच जेड़े प्रवावनू इवैल्यूट करना सी इसलिए इना दे प्रवावनू हटाधता गया सिर्फ एक स्टिमूलस रख्या गया अगले एक्सपेरिमेंट ओसी साउंड आफ बैल सो इस तरह पावल अवदे एस एक्सपेरिमेंट तो नमास फर शुरू होया जो कि फिजियालाजीकल रिफ्लेक्स तो सैकलाजीकल जा साइकिक साइकिक रिफ्लेक्स कुछ नहीं है कंडीशन रिफ्लेक्स है जिस नूइक लू मिरर लगा गया उस मिरर दे पिछे पावलॉव नों खुद है ओनने दे विच दिखन योग गल आ है कि कंटोल कंडिशन की है और डौक पावलॉव नों नहीं देख सकता है लेकिन पावलॉव डौक दे बिहेवियर नों अब्जर्व कर सकता है नरिखन कर सकता है उनना दा मापड यह थे देख सकता ओ इते चुपाया गया है इते फूड है और उसनो दी स्मेल नो भी टक के रख्या जान्दा सी तां जो उसनी स्मेल भी लॉग तक ना पहुंच सकता ये इस तरह नाल ओ सारे स्टिमुलस नो हटा दिता गया जिसनो किया जान्दा है अकसर एक कॉश्चन पुछया जान्दा है इस दी प्रबाशा नो देख सकते हो इतो पढ़ सकते हो जिदो ओ एक्जांपल न तुलना करोगे तो अनो समझ आ जाएगी पावल ओफ दे एक्सपेरिमेंट दे कंटेक्स्ट विच इसनो समझ लेना चाहिदा है ए इंडिपेंडेंट वेरियेबल है जिसनो स्टिमुलस तुजी के ने है कॉश्चन पुछया जान्दा है अकसर दूसरा डिपेंडेंडेंट वेरियेबल है जो रिफ्लेक्स वेरियेबल उधीपन वेरियेबल निर्बर जवाब वेरियेबल और नियंतरित वेरियेबल नियंतरित वेरियेबल के डे इन हन ओ वे स्टिमुलस जेना दे परबाव नू हटा देता गया है जो के डिपेंडेंडेंट वेरियेबल जा निर्बर वेरियेबल स्लाइवेशन त एफेक्ट कर रहे हैं जी में के पावलोब, साउंड ओफ फीट, फूड प्लेट, असिस्टेंट ओफ पावलोब, अट्सेटरा